एक बहुत ही बड़े यूपीएससी टीचर हैं जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, बट उनका एक बहुत ही फेमस क्वेट है, क्यों डरें ज़िंदगी में क्या होगा, अगर कुछ नहीं होगा तो तजुर्बा होगा, अगर फेल भी करते हो तो तुम्हारे साथ एक्सपीरियंस रहेगा। बट वो चीज़ें यहाँ पर अप्लाई नहीं होती है neet Preparation में। आप अगर आप लोग कर रहे हो तो वो यहाँ पर अप्लाई नहीं होगी, क्योंकि अगर चार पाँच ड्रॉप्स आपने इसमें वेस्ट किए और दो साल इलेवन ट्वेल्थ का और उसके बाद भी आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो आपका ये पूरा फ्यूचर डेंजर में ही है और आपका ये प्रिपरेशन टाइम पूरा का पूरा वेस्ट हो चुका है। सो लास्ट के कुछ वीडियोज़ में मैंने अपनी neet Preparation की जर्नी के बारे में बात कर रखी है और इस वीडियो में मैं अपनी लर्निंग्स बताने वाला हूँ कि क्या क्या मैंने इस जर्नी में सीखा। चार साल की neet Preparation की जर्नी में मैंने क्या क्या लर्निंग्स सीखी और जो कि मेरी लाइफ में आगे काम आएगी या नहीं। तो चलिए मैं एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देता हूँ अपना। मेरा नाम है विवेक और मैंने दो ड्रॉप्स के साथ चार साल neet Preparation में दिए हैं और मैंने neet क्रैक करने में मैं मतलब सक्सेसफुल नहीं रहा। सो ये जर्नी मेरी रही। और स्टार्टिंग से बात करते हैं तो स्टार्टिंग में तो उतना मैं नहीं जाऊंगा, सब कुछ मैंने स्टोरी बता रखी है मेरे चैनल पर, आप लोग जाकर चेकआउट कर सकते हो। बट ट्वेल्थ के बाद मैंने ड्रॉप लिया था और वहीं से अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया था जुलाई 2022 से, और सारी कुछ मैंने ऑनलाइन ही स्टडीज करी थी दो साल की प्रिपरेशन में। और इसमें जो इलेवन ट्वेल्थ भी था वो भी सेल्फ स्टडी से ही करा था, तो इसमें कोई भी ऑफलाइन मैंने कोचिंग ज्वाइन नहीं करा था। तो चार साल की मेरी जर्नी रही ऐसे neet Preparation की। और ये सारी चीज़ें मैं बता चुका हूँ, कौन सा मैंने कोर्स लिया था या फिर कैसे मैंने कौन से मटेरियल्स यूज किए थे, सब कुछ मैं बता चुका हूँ। तो इस चीज़ों पे तो मैं डिस्कस नहीं करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले मैंने सबसे बड़ी चीज़ ये सीखी, हार्डवर्क करना मैं सीख गया। तेरह चौदह घंटे स्टडी करना डेली का मैंने सीख गया इस प्रिपरेशन के दौरान। और ऐसे मैं टेंथ में भी बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया था मैंने, और ट्वेल्थ बोर्ड्स में भी मैंने खुद से जो सेल्फ स्टडी करता है बच्चा तो वो हार्ड वर्किंग तो होता ही है। तो ये तो मैं पहले से ही कर रहा था, बट neet Preparation में मुझे कंपटीशन दिखा, कैसे किस कॉम्पिटिटिव लेवल से बच्चे पढ़ रहे हैं, और मैंने भी उस टाइप से स्टडी किया। अनफॉर्चुनेटली नहीं हो पाया या फिर फॉर्चुनेटली नहीं हो पाया सिलेक्शन, क्योंकि आगे कुछ और भी डिसाइडेड हो सकता है, गॉड प्लान कौन जानता है। सो, इसलिए हम लोग ये कह सकते हैं कि अभी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो ये फॉर्चुनेटली भी हो सकता है, कुछ अच्छा भगवान ने सोच रखा हो मेरे लिए। सो, अभी देखते हैं, हार्डवर्क में तो लगे ही हैं, क्या क्या वहाँ पे कहाँ रिजल्ट हमारा मिलता है। सो neet में तो असफल रहा मैं, तो अभी इसकी मैंने यही सबसे बड़ी लर्निंग मेरी यही रही कि मैं हार्डवर्क करना सीख गया। और ये भी मेजर लर्निंग नहीं है, क्योंकि अगर जो भी बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ रहे हैं, मेरा ऐसे ट्वेल्थ का भी रिजल्ट अच्छा था, टेंथ में भी मैंने उससे भी ज़्यादा रिजल्ट अच्छा स्कोर किया था, तो वहाँ से हार्ड वर्क तो मेरे में पहले से ही था, बट एक कॉम्पिटिटिव जो माहौल होता है वो मुझे neet में दिखा, और किस स्पीड से अभी बच्चे स्टडी कर रहे हैं वो भी मुझे इसमें आने के बाद जानने को मिला। सो इसलिए ये एक बहुत ही अच्छा पार्ट रहा मेरी लाइफ का, जो कि neet के प्रिपरेशन में मैंने दो साल दिए। बट यहीं पर इसकी निगेटिव पॉइंट भी ये है कि मेरे चार साल इसमें ऐसा मुझे लगता है कि वेस्ट ही हो चुका है, क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ में मैंने पीसीबी ले रखा था, अगर इसमें मैथ्स भी मैंने ले लिया होता तो बहुत ही अच्छा रहता और मैं टेक फील्ड में भी अभी बहुत कुछ कर लेता, क्योंकि फ्रीलांसिंग या फिर कुछ भी ऐसा आप लोग ट्राई करो, जो भी अभी टेक रिलेटेड इंडस्ट्री बहुत ही ज़्यादा ग्रो होने वाली है, तो इसलिए अगर आप लोग पी सी एम बी ले रखे होगे तब तो आपका बहुत ही ज़्यादा करियर सिक्योर है, क्योंकि अभी टेक ही बहुत ज़्यादा इंडिया में ग्रो होने वाला है टेक इंडस्ट्री, और इसमें हम लोग बायो वाले जितने भी बच्चे हैं नहीं कर पाएंगे कुछ भी। तो इसलिए जिनका मैथ्स है वो तो अच्छे से अपना करियर सिक्योर कर पाएंगे, बट जिनका neet में सिलेक्शन नहीं हुआ और बायो ले रखा है सिर्फ, तो उनका तो बहुत ही ज़्यादा डेंजर में है फ्यूचर। सो इसलिए मैं यही इसका नेगेटिव पॉइंट मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को, और ये मुझे भी बहुत ज़्यादा ये फेस करना पड़ रहा है। तो अगर मैं टेक फील्ड में भी जाता तो मुझे स्किल्स अभी बहुत ही ज़्यादा एक्वायर करने का टाइम था। इन चार सालों में मैं बहुत ही ज़्यादा स्किल्स सीखता। ऐसा मेरे बहुत सारे फ्रेंड भी हैं जो कि अभी टेक फील्ड में स्टडी कर रहे हैं, बीटेक वगैरह कर रहे हैं, तो उसमें अगर आप लोग स्किल्स सीखते जाओगे तो आपका सैलरी भी ग्रो होते जाएगा और करियर भी बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ मतलब है उसमें टेक फील्ड में। बट इसमें कुछ और नहीं है। एम बी बी एस अगर आप लोगों ने नहीं किया तो इसमें मेडिकल फील्ड में ही जाओगे, नर्सिंग का कोर्स कर सकते हो या फिर ये सब। ये एक नेगेटिव एस्पेक्ट है जो कि NEET Preparation बच्चे करते हैं, और यही मैंने भी अभी तक सबसे बड़ा मिस्टेक मेरा ये हुआ है कि मैंने मैथ्स नहीं ले रखा था बायोलॉजी के साथ। अगर हम बात करें स्टडी रिलेटेड लर्निंग्स की, तो वहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो सिलेबस होता है, और बायोलॉजी का तो कुछ सिलेबस जो है वो आपको फ्यूचर में काम भी आएगा, क्योंकि अगर आप लोग किसी भी मेडिकल प्रैक्टिशनर से या फिर डॉक्टर से अगर आप लोग बात कर रहे हो तो कुछ मेडिकल टर्म्स आपको भी नॉलेज है उसके बारे में, तो आप लोग अच्छे से समझ सकते हो। और ये हेल्थ सेक्टर से आपको पूरे लाइफ में कभी ना कभी डॉक्टर से मिलना होता ही रहेगा अपने फैमिली या फिर कुछ अपने हेल्थ इशूज के को लेकर। सो इसलिए थोड़ा सा मेडिकल नॉलेज होना चाहिए, तो वो कहीं ना कहीं इसमें आपको बेनिफिट रहता है। वो तो बेसिक्स आपको कुछ कुछ पता होते हैं, तो वो कोई भी अगर एजुकेटेड पर्सन है तो वो उतना बात कर सकता है मेडिकल टर्म्स में, थोड़ा सा उसका तो नॉलेज रहेगा ही। बट यहाँ पर फिजिक्स और केमिस्ट्री जो हमने पढ़ा है वो कहीं पर भी इसमें लाइफ में अप्लाई नहीं होगा। अगर आपका डॉक्टर में सिलेक्शन नहीं हुआ neet में तो उसके बाद में ये आपका पूरा प्रिपरेशन वेस्ट ही है। तो ये कहीं ना कहीं मैं भी फेस कर रहा हूँ अभी इन चीज़ों को। जो भी मैंने सिलेबस पढ़ा वो कहीं भी काम नहीं आ रहा है अभी, और अभी मैंने जो भी फील्ड चूज करा है उसमें तो ये फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी कहीं एक परसेंट भी इसमें यूज नहीं हो रहा है। पूरा का पूरा मुझे शिफ्ट करना पड़ा, क्योंकि इसमें बायोलॉजी में उतना मुझे अच्छा करियर ऑप्शन दिखा नहीं। एक ही ऑप्शन है, बीएससी नर्सिंग कर सकते हो या फिर ऐसे ही छोटे मोटे जॉब्स की प्रिपरेशन कर सकते हो। तो इसलिए मुझे ये करना नहीं था, इसलिए मैंने अपना पूरा का पूरा फील्ड ही शिफ्ट कर लिया, अपना स्ट्रीम ही शिफ्ट कर लिया बीकॉम की तरफ। उसके लिए मैंने अलग वीडियो बना रखा है, आप लोग चेकआउट कर सकते हो क्यों किया मैंने ऐसे neet से बीकॉम में क्यों शिफ्ट कर लिया। सो यही थी मेरी जर्नी, मेरी लर्निंग्स यही रही कि मुझे कुछ हार्डवर्क करना सीख पाया इसमें और अपने आप को थोड़ा मेंटली अच्छे लेवल पे कर पाया। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी NEET Preparation कर रहे हो तो मैं आपको एक ही मैसेज देना चाहूँगा, ये मेरे तरफ से आपके लिए मैसेज है और इसको ध्यान से सुनना। अगर आप लोग सीरियसली हो neet डॉक्टर के लिए, अपने डॉक्टर ड्रीम के लिए, तो उसी के पीछे लग जाओ और हंड्रेड परसेंट जब तक आप अपने गोल को अचीव ना कर लो किसी और चीज़ के पीछे मत जाओ। कोई भी अगर आपका पैशन है, इंटरेस्ट है, तो उसको अभी के लिए छोड़ दो और अपने neet पर ही फोकस करो।
हंड्रेड परसेंट कहीं भी टाइम वेस्ट करना आपका सही नहीं रहेगा। और ये सोशल मीडिया जो है बहुत ही बड़ा डिस्ट्रैक्शन है, आप लोगों को आगे ये पता चलेगा बात अगर आप लोग फेल कर जाते हो, अगर अभी ध्यान नहीं दोगे। बहुत ही बच्चे डिस्ट्रैक्टेड हैं और मुझे डेली मैसेज आ रहे हैं इंस्टाग्राम पे कि भाई इस पर डिस्ट्रैक्शन पे वीडियो बनाओ, मैं डिस्ट्रैक्टेड हूँ बहुत ही ज़्यादा, मैं पढ़ना तो चाहता हूँ बट पढ़ नहीं पा रहा हूँ। तो ऐसे आप लोग नहीं कर पाओगे। तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा आप लोग एकदम हंड्रेड परसेंट अपना एफर्ट neet के लिए लगाओ और जब तक आपका गोल अचीव ना हो तब तक इसको छोड़ना मत। तो मेरा तो ड्रीम पूरा नहीं हो पाएगा बट आपके ड्रीम को पूरा करने में मैं बहुत ही ज़्यादा हेल्प करूँगा आपकी, और मैं यही चाहता हूँ कि आपकी हेल्प भी करूँ क्योंकि आपका सपना पूरा हो। और अभी मैं अपने किसी और सपने के लिए लगा हूँ और हार्डवर्क कर रहा हूँ। तो अगर आप लोग मेरी जर्नी का पार्ट बनना चाहते हो तो मुझे सपोर्ट कर सकते हो सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक करके। चलो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, all the best for NEET 2025।